हेलो फॉरेंड स्वागत है आपका आपके अपने चैनल एग्री मंत्रा में चेंजिंग दा वे अप थिंकिंग और दोस्तो आज हम बात करेंगे एग्री कल्चर नौलेज सीरीज के पार्ट 20 के बारे में और जैसा कि आपको पता है पार्ट 1 से लेके पार्ट 90 तक आ चुके है अगर आपने नहीं देखे हैं तो description box में link दिया हुआ है वहाँ पर click करके आप सभी remaining part को देख सकते हैं और आज हम continue करेंगे उसका part 20 जो रहेगा water requirements of crop तो दोस्तो water requirements of crop से जितने भी question बन सकते हैं आज हम इस video में cover करेंगे और उसके बाद दोस्तो detail में जानेंगे कि सभी crops की water requirement कितनी होती है तो जुड़े रही है दोस्तों इस video में last तक और आपको आज बहुत important topic पढ़ने को मिल दा है उससे पहले अगर आपने agree mantra channel को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लीजिए और bell icon पर click करिए ताकि आपको agriculture job notifications video और agriculture competitive exam की video time से मिलती रहे तो चलिए स्टार्ट करते है पहला question है what is the water requirement of wheat crop गेहूं की फसल को पानी की कितनी आवश्यक्ता होती है आपके सामने चार option है एक option सही है जिसको आपको gas करना है इसका सही answer option B 450 से 650 mm ठीक है दोस्तों यह millimeter में है तो यहाँ पर इतने mm कि यहाँ पर गेहूं के लिए water की requirement होती है आगे चलते हैं एक और important question के साथ next question है which instrument is used to measure evapotranspiration? evapotranspiration को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है आपके सामने चार option है एक option सही है जिसको आपको gas करना है इसका सही answer है option A lysimeter दोस्तों lysimeter के यह यूज करते हैं evapotranspiration को measure करने के लिए आगे चलते हैं एक और important question के साथ question number third what is the water requirement of tobacco crop तमाकू फसल में पानी की कितनी आवश्यक्ता होती है आपके सामने चार option है एक option सही है जिसको आपको gas करना है इसका सही answer है option B 400 से 600 mm ठीक है दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो का target है केवल और केवल 400 likes का अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज एक वाल लाइक का वटन जरूर दबा देना और दोस्तों इसका पीडियेप आफ description box में link दिया हुआ है वहाँ पर click करके free of course download कर सकते हैं आगे चलते हैं एक और important question पर question number four potometer is used to measure potometer का अपयोग किया जाता है तो relative density मापने के लिए transpiration मापने के लिए evaporation मापने के लिए या फिर इन मैंसे कोई नहीं आपके सामने चार option है एक option साहिए जिसको आपको guess करना है इसका से answer है transpiration दोस्तों transpiration को measure करने के लिए potometer instrument होता है जिससे उसको measure करते हैं आपका hydrometer होता है और evaporation के लिए evaporimeter होता है जिसको use करते हैं इंचियों को measure करने के लिए आगे चलते हैं एक और important question के साथ question number five which of the given crop have maximum water requirement दी गई फशल मेंसे किसको पानी की अधिकता मावश्यक्ता होती है आपके सामने चार option है एक option सही है जिसको आपको guess करना है इसका सही answer है option C sugar cane दोस्तों गन्य में इन फशलों में सबसे ज़्यादा requirement होती है water की ठीक है आगे चलते हैं एक और important question के साथ six question है what is the water requirement of sunflower crop सूरज मुखी की फशल को पानी की कितनी आवश्यक्ता होती है आपके सामने चार option है एक option सही है जिसको आपको guess करना है इसका सही answer है option A 3500 से 400 mm की आवश्यक्ता होती है सूरज मुखी की फशल को आगे चलते हैं एक और important question के साथ seven question है what is the water requirement of rice crop चावल की फशल को पानी की कितनी आवश्यक्ता होती है आपके सामने चार option है एक option सही है जिसको आपको guess करना है इसका सही answer है option B 900 से 1300 mm के बीच में ठीक है दोस्तों और आज का last question उसके बाद दोस्तों हम पूरी table से जानेंगे सभी crop की water requirement और उसके बाद special question जिसका आपको answer देना है वो भी आएगा और उसके बाद test करेंगे कल जो question पूछा गया था उसके answer के बारे तो यहां last question है दोस्तों कि वाट इस दा वाटर requirement of potato crop आलू की फसल को पानी की कितनी आवश्यक्ता होती है आपकी सामने चार option है एक option सही है जिसको आपको guess करना है इसका सही answer है option भी 500 से 700 mm की requirement होती है आलू को grow करने के लिए ठीक है दोस्तों अब चलते हैं टेबल से जान लेते हैं सभी crop remaining crop जो बची है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो राइस की बाद करेंगे तो यहां पर 900 से 1300 होता है अभी जान चुके हैं वीट की बाद करेंगे साड़े 400 से 650 mm ठीक है दोस्तों इस अब mm में है मक्के की बाद करेंगे तो साड़े 400 से 650 mm की बीच water requirement होती है सुगरकेन की 1800 से 2400 mm की बीच में requirement होती है ग्राउनट की बाद करेंगे तो 400 से 500 की बीच में रहती है water requirement कपास की बाद करेंगे तो साड़े 600 से 900 mm की बीच में होती ह शोरगम बात करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों 400 से 550 mm की वीच में होती है रागी की बात करेंगे 400 से 455 mm होती है सोयवीन की बात करेंगे तो 4500 से 455 mm water requirement होती है सनफ्लोवर की बात करेंगे तो 3500 से 400 mm होती है सीसम तिल की बात करेंगे 1500 से 350 mm यहाँ पर water requirement होती है आगे बात करेंगे black gram की तो 300-400 mm water requirement होती है tobacco की बात करेंगे तो आपर 400-600 mm होती है आलू की बात करेंगे 500-700 mm होती है tomato की बात करेंगे तो 600-800 mm की बीच में होती है banana की बात करेंगे तो 1200-200 mm की बीच में होती है और यहाँ पर एक और है जो की है ग्रेप्स की यहाँ पर 500 से 1200 mm के बीच में आपकी requirement होती है ठीक है दोस्तो अब चलते हैं आगे जिसमें है आज का आपके लिए special question तो question क्या है ध्यान से सुनिए आपके लिए question है which instrument used to measure the growth in plants पौधों में ब्रद्धी को मापने के लिए किस उपकरण का अपयोग किया जाता है आपके सामनी चार option है एक बार में बोल देता हूं option A rotometer, option B crescograph, option C planimeter और option D none of these इसमें एक साही है जिसको आपको comment box में लिखके send करन अब बात कर लेते हैं पिछले question के discussion में तो पिछला question था दोस्तो 26th मेला ओफ लद्धा की जवान विज्ञान inaugurated in lay by तो इसका answer हो जाएगा option B राजना सिंग तो 90% लोगों ने सही answer दिया है so thank you for your effort ऐसे यागे बढ़ते रहिए और पढ़ते रहिए और आज का question है दोस्तो इसका आपको सही answer comment box में भीजना है अगर वीडियो पसंद आया तो एक वाल like का बटन जरूर दबा दीजिए और दोस्तो कम से कम इस वीडियो को एक WhatsApp एब बी ग्रूप में जरूर शेयर कर देना ताकि सभी student को water requirements related सभी question याद हो जाए और कभी भी question अगर paper में आता है तो easily आप यहां से कर सकेंगे और दोस्तों अगर आपने अभी तक एग्री मंतरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि आपको agriculture job